Dream11 के नाम पर बच्चे कर रहे हैं घर से लाखों की चोरी। आज इस सब्जेक्ट पर बात करेंगे। देखिए, dream11 में जब आप पार्टिसिपेट करते हो तो उसमें बहुत सारे कॉन्टेस्ट में जब भाग लेते हो आप, तो उसमें आपको इनिशियल अमाउंट भी डालना पड़ता है, जिसको एंट्री फीस कहा जाता है। ठीक है, एंट्री फीस कॉन्टेस्ट के अनुसार होता है, पंद्रह रुपया, बीस रुपया, एक हज़ार, इस तरह से जो है कॉन्टेस्ट फीस होते हैं। तो जब आप किसी भी मैच के कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करते हो तो आपको जिसको पेड, दो तरह के कॉन्टेस्ट होते हैं, एक पेड होता है कॉन्टेस्ट, एक होता है फ्री। तो पेड वाले में अगर आप पार्टिसिपेट करोगे तो आपको कुछ ना कुछ अमाउंट देना पड़ता है। अगर फ्री वाले में करते हो तो वो तो ठीक है, उसमें कोई पैसा देना नहीं है, लेकिन उसमें कुछ जीतते भी नहीं हो। लेकिन पेड वाले में जब आप एंट्री फी देते हो तो हो सकता है उसमें जीत भी जाओ। ठीक है, तो हो क्या रहा है कि कुछ अभी मैंने आज ही एक न्यूज़ देखा और वो न्यूज़ देखा तो मैंने सोचा कि ये चीज़ मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूं, वो ज़रूरी बात है। उस न्यूज़ में मैंने देखा कि एक बच्चे ने जो है वो dream11 खेलता था और उसने लगभग जो है अप्रॉक्स एक लाख पचहत्तर हज़ार का चोरी किया अपने घर से, वो भी दिमाग लगा के। ठीक है, उसने क्या किया कि dream11 अकाउंट में वो पैसे थोड़ा थोड़ा करके ऐड करता रहा और थोड़ा थोड़ा करके अपने घर से चोरी करता रहा। ठीक है, और टोटल उसके पिताजी ने मेहनत से वो पैसा कमाया था। ठीक है, जब उनको मालूम चला तो बहुत घबरा गए। और फिर ये लड़का क्या किया, दिमाग लगाते हुए जो है खुद से जो है मतलब कि पुलिस में जो है एक एफआईआर भी करवा दिया, केस भी करवा दिया कि भाई हमारे घर से चोरी हुआ है, जो कि खुद ही इसने सारा पैसा चोरी करके वो dream11 में ऐड किया था। ठीक है, जब पुलिस ने छानबीन किया, पूरी तरह से इसका तहकीकात किया, तो मालूम चला कि उसी ने वो पैसा चोरी किया था और उसको जो है dream11 में उसका इस्तेमाल किया था। ठीक है, तो ये चीज़ जो है कितना गलत है कि आप कोई गेम खेल रहे हो। dream11 एक गेम ऐप है, ठीक है, लेकिन आप इसमें खेल रहे हो, पैसा ऐड करो, लेकिन इसके नाम पर आप चोरी कर रहे हो अपने ही घर में, तो वो चीज़ बिल्कुल सही नहीं है। ठीक है, किसी भी तरह से। मेरा एक एजुकेशनल youtube channel है ये वाला, तो मैं आपको केवल एजुकेशन देता हूँ। ठीक है, बहुत सारे वीडियोज़ मैं बनाता हूँ जिसमें dream11 का वीडियोज़ बनाता हूँ, लेकिन कभी भी मैं आपको ये नहीं बताता हूँ कि आप dream11 में पैसे लगा लगा के खेलें। ठीक है, ये बिल्कुल मैं कभी नहीं, मैं खुद भी जो है खेलता ज़रूर हूँ, लेकिन मैं कभी भी पैसा ऐड नहीं है। जैसे कि मैं वीडियो बना दिया dream11 का, तो हमारा रेफरल कोड होता है, लोग ज्वाइन करते हैं तो कैश बोनस हमारे पास रहता है, ठीक है, उस कैश बोनस से हम खेल लेते हैं, ठीक है। लेकिन हमको नहीं लग रहा है कि मैंने मैं थोड़ा बहुत पैसा ऐड किया है, लेकिन वो भी इसलिए ऐड किया ताकि मैं कुछ सिखा सकूं, आपको नॉलेज दे सकूं, एजुकेशन दे सकूं कि वो पैसा ऐसे ऐड होता है, पैसा कैसे विड्रॉ होता है, ये सब सिखाने के लिए। कभी भी इस पर्पस से हमने पैसा ऐड नहीं किया कि हम खेलेंगे। हमारे पास कैश बोनस आता है, उससे हम खेल लेते हैं, ठीक है। और बहुत पहले से ही हम dream11 में ज्वाइन है, लेकिन हम कभी भी जो है घर से पैसा चोरी नहीं करते हैं खेलने के लिए, ना हम कोई पैसा अपना वाला भी ऐड करते हैं, ना हम किसी को मोटिवेट करते हैं कि आप पैसा ऐड करके खेलिए, ये आपकी मर्जी है। मेरा तो चैनल है एजुकेशनल, मुझे सिर्फ एजुकेशन देना है, मुझे सिखाना है, ठीक है। क्योंकि अगर आपके पास किसी, आप dream11 में ही खेल रहे हो, अगर आपके उसके बारे में अच्छा नॉलेज आपको नहीं है तो फिर आपको कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन के चलते आपको वहाँ लॉस हो सकता है। इसलिए नॉलेज देना मेरे चैनल का काम है, पर्पस है, मैं नॉलेज देता हूँ। लेकिन चूँकि यह न्यूज़ मेरे पास आया कि इस तरह से भी हो रहा है, तो मुझे लगा कि ये बात भी मैं आपके साथ शेयर करूँ, ये ज़रूरी है। मुझे अभी तक ऐसा लगता था कि लोगों को, बच्चे को अगर पॉकेट खर्चा मिलेगा तो वो dream11 में हो सकता है कि खेल, लेकिन मुझे कभी ये मालूम नहीं था लोग जो है 1 लाख 1.5 लाख रुपया जो है घर से चोरी करके खेलेंगे, ये तो मुझे बिल्कुल पता नहीं था। मुझे मालूम चला तो मुझे झटका लगा कि भाई इस तरह से कैसे हो रहा है, लोग ऐसे कैसे कर सकते हैं, वो भी अपने घर में ही चोरी कैसे कर सकते हैं। बताइए, मेहनत का पैसा किसी कोई कमाया है पिताजी ने, और वो पैसा को हम अगर बर्बाद कर दें तो हमारे नाम पर लानत है, ठीक है ना। ये बहुत दुख दुख का बात है, ये सब बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं। साथ में गार्जियंस और पेरेंट्स का भी फ़र्ज बनता है कि आ, वो जो है अपने बच्चे के ऊपर में ध्यान रखें। बहुत से माँ बाप अपने बच्चों का केयर नहीं करते हैं, ध्यान नहीं रखते हैं कि भाई वो क्या कर रहे हैं, कुछ पैसे वो ले रहे भी रहे हैं तो वो उसको कहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं, उतना जानकारी नहीं रखते हैं पेरेंट, जो कि बाद में बहुत ज़्यादा समस्या पैदा करता है। तो ये चीज़ नहीं होना चाहिए। अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि इस तरह का घटना जब होता है तो हम किसको दोष देते हैं, दोष दें मतलब बच्चा को दोष दें कि उसके माँ बाप को दोष दें, dream11 को दोष दें, या फिर हमारे गवर्नमेंट को दोष दें, किसको दें? आप ही सोचिए इस बात को और कमेंट करके बताइए कि इस चीज़ में इस तरह का जब मामला होता है तो किसको दोष देना चाहिए। एक चीज़ मैं ज़रूर यहाँ कहना चाहूँगा, जो बच्चे हैं जो गेम खेलते हैं, कि कोई भी चीज़ का जो है अति नहीं करना चाहिए। हर चीज़ एक आप गेम भी खेल रहे हो तो एक लिमिट में खेलिए, अगर हद से अधिक खेलोगे तो जो है उसमें आपको बहुत नुकसान होगा। बहुत सारे मैं ऐसे भी लोगों के वीडियोस देखे हैं, न्यूज़ देखे हैं कि लोग किसी फलाना टाइप का गेम खेल के जो है मेंटली जो है कमज़ोर हो गए हैं, पागल के तरह जो है एक्शन करने लगे हैं, हॉस्पिटल में उनको भर्ती करना पड़ा है। तो ऐसा ना करें, बच्चे का उम्र होता है पढ़ाई करने के लिए, ठीक है, तो पढ़ाई करें बढ़िया से, ये सब थोड़ा बहुत गेम खेलें, इंडोर गेम आउटडोर गेम खेलें, थोड़ा बहुत चलता है, लेकिन उसमें पागल होने की ज़रूरत नहीं है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।